एक छोटी सी कहानी मैं आपको सुनाऊं, Yukti Se कैसे मुक्ति होती है। कहानी हल्की फुल्की। Siyar की सियारनी गर्भवती थी, तो कहा कि अब समय आ गया है बच्चों को जन्म देने का, कोई सुरक्षित जगह खोजी जाए। Siyar साथ ले गया और एक गुफा में अंदर, शेर की गुफा थी, शेर गया था पानी पीने, कुछ खाने। सियारनी को शेर की गुफा में अंदर रख दिया। वहां बच्चों का जन्म हुआ, दो बच्चे हुए। Siyar ने सियारनी को कुछ समझा दिया। बाहर आकर वो गुफा के द्वार पर चौकीदार के रूप में बैठ गया। थोड़ी देर में देखा दूर से शेर आ रहा है। तो शेर सुने उस ढंग से जोर से बोला, राजा साहब ये आपके बच्चे जय विजय क्यों रो रहे हैं इतना? तो अंदर से ही आवाज, तो उन्होंने प्लान बनाया था कि हमारे बच्चे शेर का कलेजा खाने की जिद कर रहे हैं, कोई शेर दिखे तो बताना जरा। शेर ने आवाज सुनी, सोचा राजा हमारी गुफा में। तो फिर अंदर से आवाज आई, शेर दिखे तो बोलना हमारे बच्चे शेर का कलेजा खाने की जिद कर रहे हैं। तो Siyar ने कहा, धीरे बोलो धीरे बोलो, शेर इस तरफ आ ही रहा है, कहीं सुन ना ले, धीरे धीरे बोल, कोई सुन ना ले। शेर डर गया और भाग गया। Siyar खुश हो गया, Yukti Se मुक्ति हो गई। पर पेड़ पर बैठा हुआ एक बंदर सब तमाशा देख रहा था। उसने भागते हुए शेर के पीछे जाकर उसको कहा, कहां भाग रहे हो, जंगल के सम्राट होकर एक Siyar से डर गए? बोले Siyar नहीं, गुफा में राजा बैठा है, उसके बच्चे बैठे हैं। बोले नहीं नहीं, मैं तुमको गारंटी से कहता हूं, कोई राजा नहीं, वो तो Siyar की Siyar नहीं है, उसने बच्चों को जन्म दिया है, वो सब है। बोले नहीं नहीं, बोले नहीं, मैं बंदर ने कहा मैं सच कहता हूं, आप चलो। बोले मैं तो चलूं, और उधर अगर राजा हो गुफा से निकल आए हथियार लेकर, और तू तो भागकर कूद कर पेड़ पे जाके बैठ जाएगा, और मेरे को तो पेड़ पे चढ़ना आता नहीं। बोले नहीं मैं सच कहता हूं, मैं आपके साथ ही रहूंगा, भागूंगा नहीं। तो बोले एक शर्त पे मैं चलूं। शेर ने कहा क्या? बोले तेरी और मेरी पूंछ साथ में बांध दे, ताकि तू भाग न जाए मुझे छोड़कर, मुसीबत के समय तू वहीं रहे, पिटे तो दोनों साथ में। बंदर राजी हो गया कि ठीक है चले। बंदर को तो था कि अंदर कोई राजा तो है नहीं, चले दोनों साथ में आ रहे हैं। Siyar ने देखा तो हंसी आ गई कि शेर और बंदर पूंछ बंदी हुई, कुछ गड़बड़ है। तो Siyar ने फिर से कहा, अरे बच्चे क्यों रो रहे हैं राजा साहब? बोले वो शेर का कलेजा खाने का बहुत आग्रह कर रहे हैं, बहुत देर हो गई, अभी तक आया नहीं शेर। अरे बोले चुप रहो चुप रहो, धीरे बोलो, मैंने शेर भाग गया ना पहली बार, तो एक बंदर को समझा बुझाकर भेजा था कि शेर को पटाकर ले आओ कैसे भी करके।
वो आ ही रहा है और कैसे ला रहा है देख तो सही, पूंछ से बांध कर ला रहा है उसको। शेर ने सुना, अच्छा तो तू मेरे को पटा कर इधर ले आया, झपटा मारा उसको, बंदर डर के भाग गया, बेचारे का शरीर भी थोड़ा छिल गया। तो Cugalkhor ki halat ऐसी होती है, न इधर का न उधर का। और उसने Yukti Se अपना काम बना लिया। तो हर जगह बल काम नहीं आता, yukti भी काम आती है। तो मन से bal करके ladna nahi hai कि मैं मन से और indriyon se जीत पाऊं। मैंने पहले निवेदन किया कि daag kapde par hai to वो दाग हम पर नहीं है, ऐसे ही dosh ya vikar man में है तो वो हमारे में नहीं है। daag kapde par hai तो धुल जाएगा, ऐसे ही कोई vikar मन में आया है, मन में भी vikar कोई होता नहीं हकीकत में, तो मन में कोई वासना होती नहीं है। ये आगंतुक है, बुराई आगंतुक है, आ जाती है। आती है तो क्यों आती है कि बुरे संग से आती है। तो अगर satsang की आदत है तो सत्संगी में सच्चा सत्संगी है, मैं ऐसे कई असंख्य sadhakon को जानता हूं, सच्चे सत्संगी हैं तो उनमें कोई ऐब है नहीं, अपनी यात्रा पे वो आगे बढ़ रहे हैं। तो अभी भी।